तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा सात इतिहास हमारा भारत दो, Haryana Board की किताब है, पाठ नंबर दो है दक्षिण के राज्य चालुक्य, पल्लव और चोल। तो इनके जो है आज हम एमसीक्यूज करेंगे। अब ये एमसीक्यूज आपको किस हिसाब से करने हैं तो वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा यार, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पूरे अच्छे से एमसीक्यूज मैंने आपके लिए बना दिए हैं। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। अब पहली बात कि आपको जो है ना सिर्फ एमसीक्यूज से काम नहीं चलने वाला एग्जाम के टाइम पे। आपको अगर एमसीक्यूज देखो, आपको वन मार्क्स क्वेश्चन जो आएंगे एग्जाम में, या तो वो एमसीक्यूज दे सकते हैं या नहीं दे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, फिर भी आपको प्रिपेयर करने हैं। अब प्रिपेयर क्यों करने हैं और कैसे करने हैं वो मैं बता देता हूं आपको। देखो, आपको प्रैक्टिस करने के लिए मैंने आपके लिए आंसर हिडन कर दिए हैं, आंसर नहीं दिखने वाले आपको। ऐसे होता है ना कि हमको ऐसे याद नहीं होता सीधा सीधा ऐसे देख के, तो हम लोग क्या करते हैं, ऐसे उत्तर लिखा होता है ना गाइडों में भी या कहीं भी, तो उत्तर को छिपा लेते हैं ऐसे कॉपी से और फिर याद करते हैं, फिर जल्दी याद होता है। तो वही आपको भी, आपके लिए मैंने आपको एक डिजिटल सॉल्यूशन उसका दे दिया है। आंसर हिडन है हर एक चीज़ के। और उसके बाद में जो है अगर आपको प्रैक्टिस करनी है, आपको पर्सन पढ़ा आपने, अब ये ऑप्शन दिख रहे हैं, नहीं याद आ रहा है, इनमें से जो आपको ढूंढना है, याद आ जाएंगे अपने आप ही, कोई बात नहीं, एक बार नहीं याद है दूसरी बार कर लो, तीसरी बार कर लो। बस आपको जो है जैसे ही खोलोगे ना लिंक, तो इसको रिफ्रेश करना, वापस से सारे आंसर हिडन हो जाएंगे, फिर से प्रैक्टिस करो, ऐसे करते रहोगे, दो चार बार करोगे, आपको याद हो जाएंगे लेजिटली कि भाई बहुत आसान है ये याद करने की ट्रिक, मैंने अप्लाई करी थी और बहुत मस्त है, इससे याद जल्दी होते हैं, इसीलिए मैंने ये चीज़ आपके लिए भी कर दी है। अब यहाँ पे आपको सिर्फ प्रश्न पढ़ना है, पूरा पूरा समझना है, उसके बाद उत्तर इनमें से सोचना है। पहली बार सोचोगे, दूसरी बार, तीसरी बार, एक टाइम ऐसा आ जाएगा जब आपको ऐसे प्रश्न पढ़ा तभी उत्तर याद आ जाएगा कि ये उत्तर है इसका, है ना। तो अगर वो टाइम आ जाता है, अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा आपका, और आपका वन मार्क्स जो क्वेश्चन है वो नहीं छूटने वाले। चैप्टर में से पूरा एक एक क्वेश्चन को ढूंढ ढूंढ के निकाला गया है यहाँ पे, बहुत सारे एमसीक्यूज अच्छे से मस्त प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। और हाँ, उसके अलावा जो है ना आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो बड़े क्वेश्चन आएंगे भाई वो भी तो चाहिए सबको, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो मैं, मैंने अलग से बना रखी है, तो वो वाली वीडियो देख लेना। और साथ में जो है अभ्यास के प्रश्न उत्तर तो आपको हर एक चैप्टर के करने ही करने हैं, वो बिल्कुल उनके ऊपर कोई रहम नहीं करना, वो बिल्कुल से उनको भून डालो, रट डालो बिल्कुल से, जैसे भी करो। बट हाँ, मैंने तो प्रोवाइड करा दिया आपको, हर एक चैप्टर के नोट्स भी हैं, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यू, सारी चीज़ें आपको लिखी हुई भी मिल रही है मेरी साइड से, और साथ में वीडियोस भी प्रोवाइड करा रहा हूँ मैं, तो वो आपके ऊपर है भाई, अब आप कितना प्रिपेयर करते हो कितना नहीं करते हो। तो ये जो है ना लिंक आपको वीडियोस के और साथ में लिखे हुए सारे लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, और कमेंट में पहली कमेंट देख लेना, वहाँ पे भी मिल जाएंगे। चलो अब शुरू करते हैं, क्वेश्चन आंसर को प्रैक्टिस करते हैं। अब आप जो है ना पहली बार अगर पाठ पढ़ लेना, पहले पाठ नहीं पढ़ा तो भाई ये नहीं होने वाले आपसे, फिर पाठ जरूर से पढ़ लेना, एक बार नहीं समझा है तो मैंने वीडियो उसकी भी बना रखी है, वो समझ लेना जैसे भी करके। चलो देखते हैं।
चालुक्यों और पल्लवों के बीच लंबे समय तक चलने वाले संघर्ष का आरंभ किसने किया? यानी कि लड़ाइयां शुरू हो चुकी थी चालुक्य और पल्लव शासकों के आपस में, तो ये जो शुरुआत थी कि कौन से राजा ने करी थी? पुलकेशिन द्वितीय, महेंद्र वर्मन पहला, नरसिंह वर्मन प्रथम। ऐसे जो है ना एक भी लिख देते हैं कई जगहों पे, कई जगहों पे ऐसे प्रथम लिख देंगे कंफ्यूज करने के लिए। भाई एक ही है ये, नरसिंह वर्मन एक का लिख दे या नरसिंह वर्मन प्रथम लिख दे, तो कंफ्यूज नहीं होना, एक का लिखा मिलेगा ज़्यादातर तो, बट प्रथम भी लिख सकते हैं कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है। चलो अब यहाँ पे कौन सा राजा था, वो किसने इसको शुरुआत करी थी? वो था पुलकेशिन द्वितीय। ये वो बंदा था जिसने जो है बहुत स्पीड में अपनी रियासत बढ़ाना चाह रहा था और पल्लवों पे जाके टक्कर मार दी इसने सीधी सीधी। चलो आगे बढ़ते हैं। कांची के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? उस राजा का नाम बता दो। राजा का नाम हमसे नहीं पूछा, हमसे पूछ लिया चालुक्य, पल्लव, वाकाटक और सातवाहन। तो इनमें से किसने करवाया था? वो करवाया था पल्लवों ने, ठीक है। तो याद रखना आसान है बिल्कुल से। मामल्लपुरम का दूसरा नाम है, मामल्लपुरम जो है एक जगह है जहाँ पे एक मंदिर है आई थिंक, तो ये जो जगह है इसका दूसरा नाम है मामल्लपुरम। पहले कहते थे, आज के टाइम पर उसको क्या कहते हैं? देखो उत्तर ऑप्शन में भी समझ आ जाएगा, महाबलीपुरम, उज्जैनी, मदुरई, कल्याणी। इस मामल्लपुरम से मिलता मिलता क्या मिल रहा है हमको? महाबलीपुरम। हाँ यही है वो नाम जो दूसरा नाम बदल दिया था, सेम टू सेम सा ही बदला जाता है, ज़्यादा फर्क नहीं होते नामों में जब बदले जाते हैं। निम्नलिखित में से किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? कौन से साम्राज्य के पास? चोल, पांड्य, चेर, पल्लव। किसके पास थी वो? चोल के पास थी, बहुत तगड़ी सेना थी। हुएनसांग के कांची प्रवास के समय पल्लव शासक था। कौन सा पल्लव शासक? महेंद्र वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम, महेंद्र वर्मन द्वितीय, नरसिंह वर्मन द्वितीय। तो ये हुएनसांग कौन था? ये एक व्लॉगर था। व्लॉगर समझते हो ना, वही लोग यार जो भटकते रहते हैं और सारी चीज़ें आजकल वीडियो में बना बना के आपके लिए प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो ये भी एक व्लॉगर था, लेकिन ये आज से बहुत सौ साल पहले था, मतलब उनके टाइम में यार चोल पोल जो भी थे, मतलब 800-700 साल पहले का व्लॉगर था ये। और ये वो बंदा था जो भारत का व्लॉग बना के लेके गया पूरे रियासत, उस टाइम पे रियासतें थी, तो ये लगभग हर एक रियासत में गया, वहाँ के राजाओं का व्यवहार देखा, कैसे रियासत है, कैसा राजा है, क्या जो है उनका सिस्टम है, उसको लिखा सारा को। अब पहले कैमरे तो थे नहीं कि रिकॉर्ड करके भाई आपको आएगा कि चल अब वीडियो दिखा रहे हैं हम तुमको, तो वो काम तो होने नहीं वाला। तो इसने क्या करा, नोटबुक लिखी, कापियाँ में जो है टेप दिया सब कुछ, और उसको लेके चाइना पहुंच गया। चाइनीज में चाइना का ही आया था ये, तो वहाँ पे पहुंच गया और वहाँ पे जाके इसको रख दिया, वहाँ पे सुरक्षित रखा गया। और आज हमें उनकी इसी व्लॉगिंग से जो है हमको बहुत सारी चीज़ों का पता लगा। तो भाई देखो व्लॉगिंग कितनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हमसे पूछ रहे हैं कि जो ये व्लॉगर था ये कब आया था, कौन सा व्लॉगर? ह्वेनसांग। महेंद्र वर्मन पहला, ये जो भी ऑप्शन मैंने पढ़ दिए थे ऑलरेडी। चलो ये था नरसिंह वर्मन प्रथम के टाइम पे आया था, ठीक है। चालुक्य वंश की कितनी शाखा मानी जाती है? एक दो तीन चार, कितनी मानते हैं? तीन शाखाएं मानते हैं। जैसे वो थे ना बादामी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य, और एक और था कौन सा चालुक्य था, अरे एक और कौन, हाँ कल्याणी के चालुक्य, तीन चालुक्य थे। चलो आगे बढ़ते हैं। चालुक्य वंश की मूल शाखा कौन सी थी? मूल शाखा होती है जो जहां से इसकी शुरुआत हुई थी वो कौन सी थी? बादामी, वेंगी, कल्याणी और पूर्वी चालुक्य। कौन से चालुक्य थे वो? वो थे बादामी चालुक्य। बादाम खा खा के बुद्धि तेज हो गई, बाद में अलग अलग होते चले गए वो। तो शुरुआत करी थी बादामी के चालुक्यों ने, ठीक है। चालुक्य वंश का पहला शासक कौन था? चालुक्य वंश का मतलब है कि हमारे जो चालुक्य वंश से शुरुआत हुआ और शुरुआत हुई थी बादामी के चालुक्यों में। तो ये जो इनका पहला राजा, या आपसे पूछ लेंगे कि बादामी के चालुक्य का पहला शासक कौन था, या आपसे सीधा पूछ ले बादामी वंश का पहला शासक कौन था, तो वो कौन था? रणराग, पुलकेशिन प्रथम, पुलकेशिन द्वितीय, जयसिंह। तो वो कौन था? जयसिंह नाम का बंदा था। वातापी के किले का निर्माण किसने करवाया था? बहुत आसान सा प्यारा सा क्वेश्चन है, अभ्यास के प्रश्न उत्तर पढ़ के आए तो कर लोगे आप आराम से इसको। रणराग, पुलकेशिन प्रथम, पुलकेशिन द्वितीय, जयसिंह। तो किसने करवाया था ये? पुलकेशिन प्रथम ने करवाया था, द्वितीय ने नहीं करवाया था। द्वितीय ने मार कुटाई बहुत करी, बट इस कल्याण भरे कार्य में उसका कोई हाथ नहीं था। इस कल्याण भरे कार्य में उससे पहले का राजा था पुलकेशिन पहला। भाई द्वितीय कहाँ से आ गया? अबे मैंने पीछे तो यार शायद पहला पढ़ा था, पोपट तो नहीं हो गया मेरा? हर्षवर्धन को दक्षिण की ओर बढ़ने से किस चालुक्य शासक ने रोक दिया था? हर्षवर्धन ऐसे पूरे सीना तान के जो है दक्षिण में बोल रहा था, मेरा ही झंडा गड़ेगा पूरे भारत में, तो ये दक्षिण की साइड भाग लिया और चालुक्य से जाके भिड़ गया। अब चालुक्यों में एक बंदा था जिसने इसको ठोक दिया, आते ही जो है मुंह की खानी पड़ी, हार गया ये बेचारा। रणराग, पुलकेशिन प्रथम, पुलकेशिन द्वितीय, जयसिंह। वो बंदा था पुलकेशिन द्वितीय, इसने बहुत बुरी तरीके से हर्षवर्धन को हरा दिया था। उसके बाद आता है वेंगी के चालुक्यों का पहला राजा कौन था? विष्णुवर्धन, विजयादित्य तृतीय, पुलकेशिन प्रथम, पुलकेशिन द्वितीय। तो ये जो था ना चाल पुलकेशिन द्वितीय, इसका ही भाई भूई था कुछ ये, और ये जो है फिर बाद में अलग हो गया था और इसने अपना एक अलग चालुक्य वंश बना लिया, वेंगी का चालुक्य कहा गया उसको। वो बंदा था विष्णुवर्धन, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। पूर्वी चालुक्यों की राजधानी क्या थी? पूर्वी चालुक्य समझते हो, ये जो वेंगी के चालुक्य, इन्हीं को कहते हैं पूर्वी चालुक्य I think. तो इनकी राजधानी क्या थी? मामलपुरम, पिष्टुपुर, पता नहीं क्या है भाई, पढ़ लेना तुम ही, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसमें कौन था वो? पिष्टुपुर जो जगह थी वो इनकी राजधानी बनी थी पहले। अब देखो यार, ये इतने खतरनाक खतरनाक वर्ड पढ़ने में डर लगता है ना मेरे को भी। अब तुमको तो पढ़ा नहीं जाएगा, मेरे से भी नहीं समझ में आपको आना नहीं है, ऑप्शन है नहीं, तो चलो छोड़ो यार। चलो आगे बढ़ते हैं। वेंगी वंश का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? वेंगी वंश का ध्यान रखना है, ठीक है। विष्णुवर्धन, विजयादित्य तृतीय, पुलकेशिन प्रथम, पुलकेशिन द्वितीय। कौन था वो? वो था विजयादित्य तृतीय। ये बहुत खतरनाक योद्धा हुआ है जिसने बहुत सारी रियासतों को अपने अंडर कर लिया था। तेल द्वितीय ने निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि धारण की थी? महाराजा धीराज, परमेश्वर, चक्रवर्ती, उपरोक्त सभी। तो पहचान गए वैसे तो आप, है ना, उपरोक्त सभी होगा। चलो ये मस्त काम है यार, जब भी उपरोक्त सभी आता है ना, ज्यादातर चांस होते हैं, नाइन्टी परसेंट चांस होते हैं कि वो उपरोक्त सभी वाला ही उत्तर मिलता है हमको। तो ये मस्त काम दे रखा है इन्होंने। निम्नलिखित में से किस शासक ने अश्वमेध यज्ञ करवाया था? कौन सा वो राजा था? रणराग, पुलकेशिन प्रथम, द्वितीय और जयसिंह। कौन सा था वो? वो था पुलकेशिन द्वितीय।
इसकी भी मस्त कहानी है, अश्वमेघ यज्ञ की कहानी सुनो, मजा आएगा आपको भी। अश्वमेघ यज्ञ क्या होते थे, मतलब अगर चैप्टर पढ़ के आया, वैसे तो मैंने चैप्टर में एक्सप्लेन सारी चीज़ें कर रखी हैं आपको ऑलरेडी, बट ये कहानी बहुत प्यारी है, मेरे वापस मन कर रहा है बताने का थोड़ा सा। देखो इन शॉर्ट समझते हैं, एक राजा जिसके पास बहुत बहुत बड़ी सेना, बहुत बड़ी ताकत होती थी, रियासत बहुत बड़ी होती थी, तो वो राजा ये यज्ञ करवाते थे और वो यज्ञ में एक घोड़े को खुला छोड़ते थे। अगर किसी दूसरे राजा की रियासत में चला गया और उस राजा ने उस घोड़े को पकड़ लिया या मार दिया तो ये राजा जो है उसके ऊपर हमला कर देगा। मान लो ये हमारा राजा ए है, इसने अश्वमेघ यज्ञ करवाया, इसका घोड़ा भागते हुए रियासत किसी दूसरे राजा की रियासत बी में चला गया, तो अब ये राजा ने क्या करा, अगर ये घोड़ा खुला घूम रहा है सही मजे में, तो ये राजा समझ लेगा कि ये राजा इससे दब रहा है, ये कमजोर है, मतलब ये कौन क्या हो गया, अब कमजोर हो गया। लेकिन अगर इसने इस घोड़े को पकड़ के मार दिया, <laughs> भाई देखो दो चीजें हैं, अगर नहीं मार रहा तो बताएंगे तो, तो कमजोर है, डरपोक है, लेकिन अगर मार दिया तो ये राजा इसके ऊपर हमला कर देगा और भाई ऐसे ही पीट पीट के मार देगा भाई, मतलब <laughs> जबरदस्ती वो मौत अपने सिर पे लेके घूम रहे थे पहले के लोग। चलो आगे बढ़ते हैं। चालुक्य शासक किस धर्म के अनुयायी थे? पिछले वाले को बता दिया था ना उत्तर मैंने, हाँ बता दिया था, पुलकेशिन द्वितीय, ठीक है। चालुक्य शासक किस धर्म के अनुयायी थे? हिंदू, बौद्ध, जैन, इस्लाम, कौन से धर्म के? चालुक्य, पल्लव दोनों जो है हिंदू धर्म के, मतलब तीनों ही हिंदू के थे यार बेसिकली ये। तो हिंदू, बौद्ध, जैन, इस्लाम कौन से का था ये? हिंदू धर्म के थे। चालुक्यों ने किस भाषा को अधिक महत्व दिया, कौन सी भाषा को ज़्यादा मानते थे वो? हिंदी, उर्दू, संस्कृत, प्राकृत। अब ये प्राकृत क्या होती है? प्रकृति की भाषा नहीं होती भाई, ये ये होती है नेचुरल जो लोकल बोली होती है, जैसे हरियाणा की भाषा नहीं है ना, हरियाणवी बोली है एक, तो वैसे ही होती है प्राकृत भी एक टाइप से। तो ये जो है उस टाइम पे संस्कृत को अधिक मानते, बहुत ज़्यादा महत्व देते संस्कृत को, एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज मानी जाती थी उस टाइम पे ये। जैसे आजकल क्या मानते हैं, अंग्रेजी मानते हैं ना हम लोग, हम अंग्रेज बनने के चक्कर में घूम रहे हैं, अंग्रेजी पढ़नी है भाई हमको तो सबको, तो वही काम है। उस टाइम पे संस्कृत ऐसी लैंग्वेज हुआ करती थी जिसको हर कोई पढ़ना चाह रहा था, सीखना चाह रहा था। विक्रमांक देवचरित ये जो ग्रंथ है ये किसने लिखा था? विज्ञानेश्वर, विल्हण, सोमदेव, सूरी, अवलंक, किसने लिखा था ये? ये विल्हण नाम का एक बंदा था, उसने इसको लिखा हुआ है। पल्लव शासकों ने सर्वप्रथम किस स्थान को अपनी राजधानी बनाया? पल्लव शासक जो आए थे पहले जो राजधानी बनाई वो कहाँ बनाई थी? कांची, महाबलीपुरम, चोलमंडलम, वेंगी। कहाँ पे बनाई थी? कांची के अंदर बनाई गई थी। ये याद रखनी है, ये एक बहुत काम के हैं, ठीक है। संस्कृत भाषा के महान कवि था एक भारवी। आपसे जो है ना ऐसे भी पूछ सकते हैं कि संस्कृत भाषा का महान कवि कौन था, वो था भारवी, ठीक है। वैसे मैंने इसको थोड़ा और हटा दिया, थोड़ा मॉडिफाई कर दिया, तो इसीलिए कह रहा हूँ अगर आप अच्छे से कर लोगे ना भाई, एक बार पढ़ लोगे याद हो जाएगा, गारंटी याद हो जाएगा, एक दो बार आप MCQs कर लोगे। तो संस्कृत भाषा के महान कवि भारवी किसके दरबार में थे, कौन सा राजा के दरबार में वो रहता था? सिंह विष्णु, महेंद्र वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन द्वितीय। तो कौन सा था वो? सिंह विष्णु के दरबार में रहता था। प्रसिद्ध रथ मंदिर कहाँ स्थित है? एक मंदिर है रथ मंदिर, शायद बुक में तो फोटो भी देखा आपको, चेक कर लेना। तो वहाँ पे एक मतलब ऐसे ही है जैसे रथ वो जो होता है ना, महाभारत देखी होगी, रथ होता है, एक पीछे बंदा खड़ा है, वैसा सही सीन है। तो वो जो रथ मंदिर है वो कहाँ पर है? कांची, महाबलीपुरम, चोलमंडलम, वेंगी। तो वो कहाँ है? वो महाबलीपुरम में है।
पल्लवों के शासनकाल में गाँव के समूह को क्या कहा जाता था? कोट्टम, भट्टारक, विश्व, राष्ट्रों, क्या कहते थे? कोट्टम कहते थे, जिसको जिला कहते हैं ना आज के टाइम पे, उसको उस टाइम पे कोट्टम कहा जाता था। पल्लव शासक के किस, पल्लव शासक के किस धर्म के अनुयायी थे? पल्लव शासक, ये के नहीं आएगा आई थिंक इसमें से के हटा लेना, ठीक है, मैं हटा दूंगा ये तो। तो पल्लव शासक किस धर्म के अनुयायी थे? हिंदू, बौद्ध, जैन, इस्लाम, कौन से के थे? हिंदू धर्म के। चलो आगे बढ़ते हैं। अरे तू तो हट जा भाई, तू भी नीचे ही आ रहा है। चोल शब्द की उत्पत्ति तमिल भाषा के किस शब्द से हुई थी? चोल जो शब्द बना था ना, हम चोल वंश जानते हैं, तो ये चोल कहाँ से आया था? एक शब्द था तमिल भाषा में, उससे ये निकला था। तो वो शब्द क्या था वो हमसे पूछा जा रहा है यहाँ पे। चूल, चोर, चोल, चल, क्या था वो? चूल नाम से शब्द था। एरावतेश्वर मंदिर किस शासक ने बनवाया था? बहुत ही प्यारा मंदिर है, कलाकृतियां बहुत भयंकर होती थी पहले के टाइम में। ये कौन से राजा ने बनवाया? विजयालय, आदित्य प्रथम, परांतक प्रथम और राह, राज राजा। तो किसने बनवाया था ये? राज राजा नामक बंदे ने बनवाया था। उच्च श्रेणी के अधिकारियों को चोल सम्राट में क्या कहा जाता, चोल साम्राज्य में क्या कहा जाता? जो बड़े अधिकारी होते थे उनको क्या कहते थे? पेरुंदेनम, शिरुदनम, उड़नकुट्टम, वेलाइकारा। तो क्या कहते थे उनको हम? पेरुदेनम कहते थे। देखो ये जो है ना दो चीजें हैं, दो शब्द ध्यान रखने के हैं, एक तो पेरुदेनम और एक वेलाइक, वेलाइकारा, ठीक है। ये जो है पर्सनल बॉडीगार्ड होते थे राजा के, और ये जो है बड़े अमीर लोग जो मंत्री संतरी होते थे वो थे। अरे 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 भाई गलत हो गया, पोपट हो गया यहाँ पे। राजा के निजी सहायक को चोल साम्राज्य में क्या कहते थे? भाई पता लग गया ऑप्शन यार, चीटिंग हो गई है तो चलो कोई ना, पता लग ही गया, बता ही देते हैं उसको। जो है उड़न कुट्टम, अच्छा निजी सहायक, ठीक ठीक ठीक, ये तो पर्सनल बॉडीगार्ड थे। जो पर्सनल जो है ऐसे असिस्ट करता था, राजा की हेल्प करता था, उसको क्या कहते थे हम? उड़न कुट्टम कहते थे। तमिल साहित्य का स्वर्ण काल किसके शासनकाल में था? कौन सा था वो? चोल, चालुक्य, पल्लव, पांडव, पांडव नहीं पांडे। तो तमिल साहित्य का स्वर-, स्वर्ण काल मतलब कि तमिल साहित्य उस टाइम पे बहुत तेजी से विकसित हुआ। वो कौन से राजाओं के टाइम में हुआ था? चोल राजाओं के टाइम में हुआ था। चलो आगे बढ़ते हैं। दस कुमार चरितम एक काव्य है, इसकी रचना किसने करी थी? दंडी, विल्हण, सोमदेव सूरी, अवलंक। किसने करी थी? दंडी नामक बंदे ने करी थी दस कुमार चरितम नामक किताब की रचना, ग्रंथ है बेसिकली, तो उसकी रचना। तो ये थे आपके एमसीक्यूज, और आप इनको जो है वन मार्क्स क्वेश्चन के हिसाब से भी प्रिपेयर कर सकते हो। आई होप मजा भी आया होगा, समझ में भी आए होंगे। और प्रैक्टिस करने के लिए कमेंट का पहली कमेंट है, वहाँ पे लिंक चेक कर लेना, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। चलो अब वीडियो खत्म करते हैं यार। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में घंटी दबा लेना, ताकि कोई भी अपडेट मैं आपको दूं आपकी क्लास का हो तो आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। और हाँ, एक चीज़ बता देता हूँ आपको, जो है ना जब फाइनल एग्जाम आएंगे तो उस टाइम को पर जो है आपको पेपर एनालिसिस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह भी प्रोवाइड कराए जाएंगे बाकी सब्जेक्ट के भी। तो ज़रूर से जुड़ जाना है, सब्सक्राइब कर लेना, पेपर सॉल्यूशन वगैरह मिल जाएंगे, बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड कराने वाले हैं हम आपको। तो चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।